नमस्कार दोस्तों, करीब 4.5 महीने पहले actress Swara Bhaskar ने Samajwadi Party के नेता fahad ahmed से शादी की थी और अब शादी के कुछ ही महीने बाद खबर आ रही है कि Swara Bhaskar मां बनने वाली हैं। इसको लेकर news 24 की एक खबर का स्क्रीनशॉट भी वायरल हो रहा है। इसमें लिखा हुआ है, Swara Bhaskar हुई प्रेग्नेंट, शौहर fahad ahmed ने किया कंफर्म, जुलाई में हो सकती है डिलीवरी। इस मशहूर हीरोइन ने फरवरी में ही किया था अपने से 8 साल छोटे फवाद से निकाह। दोस्तों, जब ये खबर सामने आई तो लोग Swara Bhaskar को लेकर तरह-तरह के कमेंट्स करने लगे, उन्हें ट्रोल करने लगे और उनकी प्रेगनेंसी पर सवाल उठाने लगे। यहां तक अयोध्या के महंत राजू दास ने भी स्वरा को ट्रोल करना शुरू कर दिया। उन्होंने ट्वीट करके लिखा, Swara Bhaskar ने विवाह के 4.5 महीने बाद ही बालक को जन्म देकर समय से पहले काम पूर्ण करने वाले गडकरी जी को भी आईना दिखा दिया। इसके अलावा कृष्णा लोहिया नाम के एक यूजर ने लिखा है, बधाई हो चमचे, तुम मामा बन गए, Swara Bhaskar ने 5 महीने बाद बम फोड़ दिया जी। भाजपा के लोगों वाली प्रोफाइल के साथ रुद्र ठाकुर नाम के एक यूजर ने ट्वीट किया है, कांग्रेस की पत्तलकार Swara Bhaskar ने अखिलेश भैया के भाई के साथ मिलकर जिहाद का नाम रोशन कर दिया। अब सवाल यह है दोस्तों कि क्या Swara Bhaskar सच में शादी के 4.5 महीने के अंदर ही मां बनने वाले हैं? तो दोस्तों, आपको बता दूं कि ये खबर बिल्कुल फर्जी है, इस खबर में कोई सच्चाई नहीं है। news 24 की जिस खबर का स्क्रीनशॉट वायरल हो रहा है वो भी फेक है। खुद news 24 ने भी साफ कर दिया है कि उन्होंने ऐसा कोई भी ट्वीट नहीं किया था। news 24 ने लिखा है, actress Swara Bhaskar से संबंधित ये फेक ट्वीट सोशल मीडिया पर news 24 के नाम से वायरल हो रहा है, ये पूरी तरह फेक है, ऐसा कोई ट्वीट news 24 ने नहीं किया है। कुल मिलाकर सोशल मीडिया पर शेयर किया जा रहा विवादित स्क्रीनशॉट फर्जी है, इसका सच्चाई से कोई लेना देना नहीं है। वैसे इस स्क्रीनशॉट को देखकर भी कोई भी समझ सकता है कि ये फेक है। कोई भी समझदार व्यक्ति इसे देखते ही पहली नजर में फेक बता देगा, क्योंकि इसमें स्वरा के हस्बैंड फहद का नाम तक गलत लिखा हुआ है। इसमें फहद की जगह फवाद लिखा हुआ है। पर एजेंडे के तहत काम करने वाले ट्रोलर्स को जांच पड़ताल सही गलत से कोई फर्क नहीं पड़ता, उनका मतलब है सिर्फ ट्रोल करना। दोस्तों, इससे पहले जब स्वरा और फहद की शादी हुई थी तब भी इन्हें खूब ट्रोल किया गया था और अब उनकी प्रेगनेंसी को लेकर भी फर्जी खबरें फैलाई जा रही हैं। लेकिन अगर ये बात सच भी होती दोस्तों तो इससे किसी को क्या फर्क पड़ता है? दोस्तों, कोई महिला शादी के 5 महीने बाद जन्म दे बच्चे को, 4 महीने बाद दे, 3 महीने बाद दे या फिर 1 महीने बाद ही जन्म क्यों ना दे दे, तो भी किसी का हक नहीं है कि वो उस पर सवाल उठाए। इस पर आप क्या सोचते हैं हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। ये खबर आप ultachasmauc पर देख रहे हैं। मेरा नाम फरहीन अंसारी है। जय हिंद, जय भारत।